Hello friends, welcome to my YouTube channel BullMarkets. आज हम Nasdaq 100 Index Fund के बारे में बात करने वाले हैं, क्यों आपको इसमें इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए और कौन से फंड्स के द्वारा आप इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अगर आपको यूएस के टॉप टेक्नोलॉजी कंपनी जैसे कि एप्पल, गूगल या फिर अमेजॉन में इन्वेस्टमेंट करनी है तो आप किस तरह से इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को एंड तक देखिए। अगर हम Nasdaq 100 Index Fund की बात करें तो यहाँ पे ऑलमोस्ट 100 Companies का कंपोजिशन है, जहाँ पे टॉप फाइव Companies है एप्पल, माइक्रोसॉफ्ट, अमेजॉन, एनवीडिया, टेस्ला और अल्फाबेट यानी कि गूगल। यहाँ पे अगर आप हंड्रेड रुपीज इन्वेस्ट करते हो तो आपके ट्वेल्व रुपीज एप्पल में इन्वेस्ट होते हैं, टेन रुपीज माइक्रोसॉफ्ट में, सेवन रुपीज अमेजॉन में, फोर रुपीज एनवीडिया और टेस्ला में। इस प्रकार से आपका हंड्रेड रुपीज एलोकेट किया जाता है, यानी कि यहाँ पे आपको पूरा ग्लोबल इक्विटी एक्सपोजर मिलेगा। अगर हम सेक्टर वाइज वेट्स की बात करें तो फाइनेंस को छोड़ के सारे सेक्टर्स में एलोकेशन किया जाता है। Mostly technology driven index fund है तो यहाँ पे 53% पैसा आपका टेक्नोलॉजी ड्रिवन Companies में लगेगा। उसके बाद में 25% कंज्यूमर सर्विसेज, 9% हेल्थ केयर और 5% इंडस्ट्रियल गुड्स में आपका पैसा लगेगा। अगर हम रिटर्न्स की बात करें तो अगर आपने तीन साल पहले वन थाउजेंड रुपीस की एसआईपी स्टार्ट कर दी होती तो आपने टोटल thirty six thousand rupees investment पे आपको फिफ्टी थाउजेंड रुपीस मिलते, यानी कि थर्टी परसेंट का सीएजीआर रिटर्न यहाँ पे आपको मिलेगा। वही अगर आपने एक साल पहले स्टार्ट की होती तो आपको यहाँ पे ट्वेल्व थाउजेंड रुपीस यानी कि एवरी मंथ वन थाउजेंड आपने इन्वेस्ट किया होता तो आपको आज के तारीख पे ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज मिलते, यानी कि सीएजीआर रिटर्न नाइन पॉइंट फाइव परसेंट है, जो कि काफी नॉर्मल रिटर्न माना जाता है। अगर हम 52 वीक हाई प्राइस से बात करें तो 13% डिस्काउंट पे यहाँ पे अवेलेबल है। अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो यहाँ पे एक एसआईपी शुरू कर सकते हो और लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हो। अब हम ये देखेंगे कि हम Nasdaq Index Fund में कैसे इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। हमारे पास काफी सारे ऑप्शंस हैं, जिसमें से ये दो ऑप्शन काफी अच्छे हैं। पहला है ICICI Prudential Nasdaq 100 Index Fund. ये एक ICICI Prudential mutual fund का प्रोडक्ट है, काफी सेफ प्रोडक्ट है, यहाँ पे आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो एसआईपी के रूट से भी। और दूसरा है Kotak Nasdaq 100 fund of fund. ये भी एक काफी अच्छा प्रोडक्ट है और काफी रिलायबल है क्योंकि ये आईसीआईसीआई और कोटक को बिलोंग करते हैं, तो यहाँ पे आप एसआईपी करके चल सकते हैं। लॉन्ग टर्म यानी कि पांच से सात साल में आपका काफी अच्छा रिटर्न बन जाएगा।
Nasdaq 100 index fund में इन्वेस्टमेंट करने के कई बेनिफिट्स है, जिसमें से पहला है ग्लोबल इक्विटी एक्सपोजर, यानी कि अगर आप यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करते हो तो आपको यूएस इक्विटी का काफी अच्छा एक्सपोजर मिल जाएगा at a very low price, यानी कि 0.5% का एक्सपेंस रेशियो के ऊपर। दूसरा है डॉलर अप्रिसिएशन, यानी कि जब कभी डॉलर बढ़ेगा तो आपको उसका बेनिफिट मिलेगा। तीसरा है यहाँ पे आप टॉप यूएस टेक स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो एट अ अफोर्डेबल प्राइस। अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो आप नैस्डैक फंड के थ्रू लॉन्ग टर्म के लिए एसआईपी स्टार्ट करके थाउजेंड, वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का बेसिक एसआईपी भी अगर आप स्टार्ट करते हो तो लॉन्ग टर्म में अच्छा खासा वेल्थ क्रिएट कर सकते हो। अगर आपको टेक Companies में इन्वेस्टमेंट करनी है तो इससे अच्छा ऑप्शन आपको कहीं नहीं मिलेगा, जो कि काफी अच्छे Companies है और लॉन्ग टर्म में अच्छा आपको वेल्थ क्रिएट करके दे सकते हैं। Thanks for watching guys. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए।